आज हम बात करने वाले हैं दुनिया की आजीब औ गरीप मक्री के बारे में, जिसके बारे में आपने ना कभी सुना होगा ना देखा होगा, लेकिन एक्चुवाली में ये हमारे धर्ती पे एक्जीस करता है, ये इतना अद्भूत है कि इसके उपर एकिन करना मुश्किल है, जैसे घर में पाले जाने वाली मक्री, या डैंस करने वाली मक्री, सिर्फ आप लोगों से एक रिकोस्ट करते हैं, वीडियो को एंटेक देखिए, क्योंकि इस तरीके का इन्फोर्मेशन आपको कई और नहीं मिलेगा, नमबर वान, सिल्क हैंगी स्पाइडर, ये दुनिया सारा घर बनाता है, और हर घर में एक अंडा देता है, अपने बच्चे को बचाने के लिए ऐसी पद्यती, दूसरी कोई जानबार इस्तेमाल नहीं करता, नमबर टू, फ्लिक फ्लाक इस्पाइडर, ये मक्री हवा में गुलाटी मातता है, अपने शिकारी से बचने के लिए ये मक्री अपने शरील का सब कुस इस्तेमाल कर देता है, जांप एंड डैंस करने के लिए, और इसी कारान ज्यादा तर समय इसकी मौत होता है, नमबर थिरी, मिरर स्पाइडर, ये मक्री आस्ट्रेलिया में पाय जाता है, जिसके शरील के उपाद छोटा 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 क्योंकि शिकारी इसे आसानी से नहीं देख पता, ये अपने काच की मदद से अपना कलर भी चेंस कर सकता है, और अगर ये किसी को काट ले तो एक सेगेंड के आंदर ही कोई भी मर जाता है, वही समय शिकारी इस मक्री का जहर इस्तेमाल करता है शिकार करने के लिए, नमबर 5. Becock Spider, ए मक्री Amazon जंगल में पाया जाता है, जो अपने कलर और डैंस के लिए बाकी मक्री से अलग है, ए मक्री फिमेल मक्री को एक्टेक्ट करने के लिए डैंस करता है, इन सब मक्री का कलर अलग-अलग होता है, ए देखने में भायानक है पर इंसान के लिए सेफ है, क्योंकि इसका दाद बहुत छोटा होता है जिसके काड़ान एक काट नहीं सकता नमबर सिक्स रापडोर स्पाइडर ये मिट्टी के नीचे अपना घर बना के रहता है और ये 35 साल तक जिन्दा रहता है ये अपना घर नदी के आसपस बनाता है क्योंकि ये मचली पकड़ के खा सके और ये अपने शिकार के भाइब्रेशन पता करके शिकार कता है वीडियो अच्छा लगे तो सस्क्राइब करना ये हमारे यूटूब जर्नी का पहला वीडियो है